हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने 26 तारीख को 5 aiims का भी इनॉग्रेशन किया, 5 aiims का इनॉग्रेशन किया।
जी।
वो कहते हैं कि जहां उम्मीद अपना दम तोड़ देती है वहां से मोदी की गारंटी जो है वो शुरू हो जाती है। और उसी मोदी की गारंटी के तहत हम देख रहे हैं कि इतने बड़े जबरदस्त जो है 48,000 करोड़ के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो दिए गए।
Kalyani का जो aiims जो 26 तारीख को पीएम मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है, अगर आप उसको देखोगे तो आपका आधा pakistan आ जाएगा। जितना बड़ा aiims है आपका आधा pakistan आ जाएगा।
उन्होंने हर, अगर आप स्पोर्ट्स में ले जाते हैं या आप किसी भी चीज़ में लेते हैं, हमारे से आगे हैं। इस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए। हम लोगों को सिर्फ यही बताया हुआ है कि वो हमारे नेबर थे, लेकिन वो हमारे दुश्मन लोग हैं, उनको बस हमने डिग्रेड करते रहना है। मुझे ये बताएं pakistan किस चीज़ के लिए आ गया? करप्शन में आ गया, महंगाई में आ गया, मुझे बताएं और pakistan किस चीज़ से आ गया?
तो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका हमारी एक और video में, जिसके अंदर नाजिया खान और arzoo kazmi में बता रहे हैं कि भारत के अंदर कितने aiims बनते जा रहे हैं जो कि वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल है। तो चलिए देखते हैं पूरी video, और अगर आपको ये video पसंद आए तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।
प्रधानमंत्री जी ने 26 तारीख को 5 aiims का भी इनॉग्रेशन किया, 5 aiims का इनॉग्रेशन किया जो अलग अलग राज्यों में हुआ।
जी।
और कई ऐसे aiims हैं जिसमें मतलब पेशेंट के साथ साथ वहां पर नर्सिंग जो है, नर्सिंग की पढ़ाई, वहां पर कंपाउंडर्स की पढ़ाई, वहां पर एमबीबीएस की पढ़ाई, वहां पर न्यूरोलॉजी साइंस की पढ़ाई भी होगी। इतना बड़ा बना है। अभी जहां मैं बैठी हूँ यहाँ से मात्र आधे घंटे का डिस्टेंस है Kalyani. Kalyani का जो aiims जो 26 तारीख को पीएम मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है, अगर आप उसको देखोगे तो आपका आधा pakistan आ जाएगा। जितना बड़ा aiims है आपका आधा pakistan आ जाएगा। और मैं जरूर आपको उसकी पूरी video करके मैं जरूर भेजूंगी शोएब आपको, क्योंकि मेरे घर से आधे घंटे का डिस्टेंस है।
नाजिया जी एक चीज, बिल्कुल, और एक चीज मैं यहाँ पे देखने वालों को भी बताता चलूं और आपको भी बताता चलूं कि pakistan में india के बहुत से ऐसे हॉस्पिटल हैं, खास तौर पे अगर हम aiims की बात करें बहुत फेमस है pakistan में। मतलब ये कहा जाता है कि ट्रांसप्लांट के लिए या जो भी ट्रीटमेंट है जो यहाँ पे अभी नहीं हो रहा वो करवाने के लिए india जाया जाए। मैं रिसेंटली मेरा इस्लामाबाद का विजिट हुआ और वहां पे जाके मैंने ये चीज ऑब्जर्व की कि बहुत से ऐसे हॉस्पिटल हैं जो कि जहाँ जो रेफर करते हैं प्रॉपर कि भाई आपका यहाँ पे अगर ट्रीटमेंट नहीं हो सकता तो आप india में जाके ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। पहले कभी चाइना का सुनते थे लेकिन अब बाकायदा india का कहा जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारी ये बदकिस्मती है कि हमारी जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारे लीडर हैं, उन्होंने india के साथ रिलेशन ऐसे रखे हैं कि हमें इलाज करवाने के लिए भी अगर वीजा चाहिए हो तो वीजा नहीं मिलता, बहुत मुश्किल से। मतलब यह है कि वो भी india की तरफ से कहा जाता है कि ठीक है भाई, किसी अगर कोई पेशेंट है तो उसे भेज दिया जाए, अदरवाइज कोई उस तरीके से वीजा नहीं मिलता। ये हमारा मेरे ख्याल से कसूर है, इसे ओपनली एक्सेप्ट करना चाहिए। नाजिया जी, ये आपने aiims की बात की।
बोलिए ना शोएब।
जी।
नहीं नहीं, अभी अभी बहुत सारा प्रोजेक्ट बाकी है, अभी बहुत सारा प्रोजेक्ट्स बाकी है जो मैं चाहती हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, ठीक है।
जी।
तो ये देखिए, pakistan में बहुत सारे चीजें हमारी बनाई हुई हैं। लाहौर ही हमारे प्रभु राम के पुत्र लव का बसाया हुआ है, है ना। तो हमारा एक सेंटिमेंटल अटैचमेंट तो लाहौर से है। अब पीओके आपने कब्जा करके रखा है, हमारा एक सेंटिमेंटल अटैचमेंट तो पीओके से भी है। जब मैं सुनती हूँ और जब मैं टीवी चैनल्स पर देखती हूँ, शोएब, थोड़ी सी जज्बाती हो रही हूँ कि वहां के लोगों को 2 दिन बिजली मिलती है, पानी नहीं मिलता है। पीओके के लोग ही वहां के पानी से बिजली निकालते हैं और उनको ही नहीं मिलता है। तो कहीं ना कहीं मेरी पहला मेरा रिप्रेजेंटेशन फॉरेन मिनिस्टर को डॉक्टर एस जयशंकर जी को गया है कि क्यों ना हम पीओके के लोगों को नेटवर्क दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों को बिजली दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों को पानी दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों के लिए हॉस्पिटल्स का इंतजाम करें। ये मेरा पहला रिप्रेजेंटेशन 3 दिन पहले डॉक्टर एस जयशंकर जी को गया है और कल मैं दिल्ली में रहूंगी।
नाज़िया जी, एक यहाँ पे मैं भी बात करना चाहता हूँ। मैं एज ए पाकिस्तानी उन लोगों को, उन पाकिस्तानियों को, pakistan के उन लीडर्स को ये कहना चाहता हूँ कि जो ये कहते हैं हमें कश्मीर से बहुत प्यार है, तो आइए फिर कश्मीर से प्यार, कश्मीर से मोहब्बत का मुजाहरा करते हैं। Let's suppose, मेरा एक ये चैलेंज है, ये क्वेश्चन है, let's suppose India की गवर्नमेंट ये अनाउंस करती है कि pakistan साइड कश्मीर में हम कोई इलेक्ट्रिसिटी का प्रोजेक्ट लाना चाहते हैं, हम वहां पे मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, वहां पे हम रोड्स को बेहतर करना चाहते हैं, तो क्या हम अपना प्यार, अपनी मोहब्बत का मुजाहरा करते हुए India की गवर्नमेंट को ये करने की इजाजत देंगे? क्या हम इस प्रोजेक्ट को मानेंगे? मतलब जाहिर बात है।
यहाँ हिंदुस्तान में जो है एक कहावत बड़ी मशहूर है आजकल, क्योंकि पिछले 10 साल से लगातार हम देख रहे हैं कि मोदी सरकार जो है किस तरह से काम कर रही है। तो हमारे जो भारतवासी हैं वो कहते हैं कि जहां उम्मीद अपना दम तोड़ देती है वहां से मोदी की गारंटी जो है वो शुरू हो जाती है। और उसी मोदी की गारंटी के तहत हम देख रहे हैं कि इतने बड़े जबरदस्त जो है 48,000 करोड़ के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो दिए गए हैं। उनमें अगर आप बात करेंगी तो सबसे ज्यादा जो खर्च किया जा रहा है अमाउंट, वो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और बेहतर बनाने के लिए किया जा रहा है, जिसमें आप देखते हैं कि 13 जो है क्रिटिकल केयर ब्लॉक्स जो है लगभग 350 करोड़ रुपए खर्च करके जो है उनको बनाया जाएगा, उनका फाउंडेशन स्टोन जो है वो रखा गया है। इसके अलावा फूड सेफ्टी को लेकर जो है काफी ज्यादा इसमें इंश्योर किया गया है कि जो मोबाइल लैब्स हैं उनकी लगभग 6 मोबाइल लैब्स को अरेंज किया गया है जम्मू और कश्मीर प्रोविंस के लिए। और इसके अलावा अगर आप बात करें तो रिसेंटली जो है AIIMS जैसे प्रेस्टिजियस जो मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी जो है मोदी साहब ने जो है उनका इनॉग्रेशन किया है। इसके अलावा 100 100 बेडेड जो है क्रिटिकल केयर यूनिट्स जो है वो मेडिकल बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस में जो है जम्मू कश्मीर के जो है वो गिफ्ट किया गया है। कुल मिला के देखा जाए तो जो इंटेंसिव केयर यूनिट्स हैं, आइसोलेशन वार्ड्स हैं, ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड्स हैं, या फिर बात करें, आपने देखा है कि जब वो कोरोना काल आया था तो किस तरह से ऑक्सीजन की डिमांड जो है वो बढ़ गई थी। तो हमने देखा है कि लगातार 2019 के बाद 2020 के बाद जो है मोदी सरकार हर डिस्ट्रिक्ट में, पर्टिकुलर पूरे हिंदुस्तान की बात नहीं करूंगा मैं अभी, जम्मू कश्मीर की बात करूंगा, तो जम्मू कश्मीर के हर डिस्ट्रिक्ट में जो है ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स जो है उनको बनाया गया है और उसमें कंटिन्यूअसली जो है ऑक्सीजन जनरेशन हो रही है। तो फुल्ली इक्विप्ड जो है मेडिकल कॉलेजेस, फुल्ली इक्विप्ड जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स, फुल्ली इक्विप्ड जो है प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स, उनको बनाया जा रहा है। और मतलब ये सिर्फ हेल्थ को ही लेकर नहीं है, अगर आप रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो बहुत ही, मैं कहता हूं कि अल्फाजों में बयान करना मुश्किल है कि हम देखते हैं कि जम्मू कश्मीर जो है इसका जो टेरेन है काफी माउंटेनियस भी है, बीच में प्लेन्स भी आते हैं, यहाँ पे हिली आता है, स्नोवी रीजन होता है। तो बहुत सारे ऐसे इलाके हैं कि जहाँ पे विंटर्स में जो है वो एक एरिया जो है मेन लैंड के साथ जो है वो कट जाता था, because वहां पे बर्फबारी होने की वजह से सड़कें जो है बंद हो जाया करती थी। लेकिन आज बड़े फख्र के साथ मैं बताना चाहता हूं कि 12,000 करोड़ से भी जायद एक एक टनल्स पे जो है वो खर्च करके जो है बड़े बड़े टनल्स की कंस्ट्रक्शन जो है वो हो भी चुकी है और हो भी रही है, ताकि जो रोड है वो थ्रू आउट the year जो है वो चलती रहे।
तो दोस्तों, जैसा कि हमने इस video में देखा कि कैसे arzoo kazmi और नाजिया खान ने बताया कि जो पीएम मोदी है वो पूरे देश के अंदर कितने करोड़ों के प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर चुके हैं और उसी में से ये 6 AIIMS hospital भी है जो कि अलग अलग स्टेट में बन रहे हैं। जो AIIMS hospital की खासियत ये है कि ये एक वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पर पूरे ऑल india से जो पेशेंट मरीज होते हैं वो अपना इलाज कराते हैं और ये काफ़ी सस्ते और किफ़ायती भी होते हैं। इन AIIMS hospital से लाखों लोगों को रोज़गार भी मिलेगा और जो हमारे देश में एक मेडिकल सेक्टर के अंदर जो एक कमी थी उसको भी ये पूरा करेंगे। arzoo kazmi और जो नाजिया खान है वो ये भी बताते हैं कि pakistan में एक भी AIIMS जैसा हॉस्पिटल नहीं है और AIIMS की बराबरी नहीं कर सकता है। pakistan के अंदर जो लोग हैं वो ओनली सरकारी हॉस्पिटल जैसे छोटे छोटे हॉस्पिटल में अपना इलाज कराते हैं और उनकी गाड़ी अल्लाह भरोसे है। साथ ही में जो arzoo kazmi और जो नाजिया खान है उन्होंने debate में बताया कि मोदी जी कैसे एक पूरे india को ट्रांसफॉर्म करने में लगे हुए हैं और जो मोदी सरकार और अभी हाल ही के दिनों में उन्होंने 47,000 करोड़ का जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किए थे।
जो कि पूरे जो pakistan का बजट से भी ज़्यादा है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये video हमें ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये video पसंद आए तो इसे लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें, और हमारे चैनल पर बनने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि सबसे लेटेस्ट video आपके पास ज़रूर पहुंच सके सबसे पहले। और साथ ही में जो नाजिया खान और जो arzoo kazmi है उनकी ऐसी video देखने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब और अपनी राय ज़रूर दें ये आपको ये video कैसी लगी। और इसी के साथ मिलते हैं एक और नई video में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। साथ ही में जो arzoo kazmi और जो नाजिया खान है, जो कि एक नाजिया खान है भारत की पत्रकार है जो कि बेबाक अंदाज में बोलते हैं, और arzoo kazmi भी पाकिस्तानी पत्रकार है। नाजिया खान जो इंडियन रॉयल लॉयर भी है, वकील की डिग्री उनके पास है। तो दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छी लगी तो इसको लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें, और मिलते हैं किसी एक और नई अच्छी सी video के साथ।